नमस्कार, मैं Satyendra Kumar, government ITI college Bansi, district Banda में टीचर हूं और आप सभी छात्रों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ITI 360 degrees में। आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपका एक कन्फ्यूजन क्लियर करना चाहता हूं। Trainee verification के जो है रिगार्डिंग बहुत सारे बच्चे यूट्यूब पे कमेंट कर रहे थे कि सर मुझे Trainee verification कराना है, या फिर एससीवीटी वाले भी कमेंट कर रहे थे मुझे ट्रेनी, Trainee verification कराना है, और 2020 में जिनका एडमिशन हुआ था वो भी कमेंट कर रहे थे सर मुझे सेकेंड ईयर में Trainee verification कराना है। तो इस वीडियो में आपके सारे जो कॉन्सेप्ट हैं वो क्लियर हो जाएंगे। जो इस प्रकार के क्वेश्चन है वो सारे मैं इस वीडियो में आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। स्पष्ट तौर से मैं आपको बताऊंगा कि किन छात्रों का Trainee verification हो रहा है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप सभी छात्रों को मैं बताना चाह रहा हूँ, जिन छात्रों ने एनसीवीटी में एडमिशन लिया है, एनसीवीटी में एडमिशन लिया है और 2021 में एडमिशन लिया है, आप लोग गौर से सुन लीजिए। जिन छात्रों ने एनसीवीटी 2021 में एडमिशन लिया है, एनसीवीटी 2021 में जिसने एडमिशन लिया है, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं छात्रों को Trainee verification कराना है। एससीवीटी वालों के छात्रों का Trainee verification कभी भी नहीं होता है। उन छात्रों को कोई दिक्कत नहीं है जो एससीवीटी में एडमिशन लिए हैं, चाहे 2021 में लिए हों, चाहे 2020 में लिए हों, चाहे कभी भी एडमिशन लिए हों, एससीवीटी का कोई भी Trainee verification नहीं होता है। Trainee verification जो होता है वो सिर्फ एनसीवीटी का होता है और अभी जो Trainee verification हो रहा है वो सिर्फ और सिर्फ एनसीवीटी 2021 का हो रहा है। 2020 वाले जो बच्चे हैं उनका last year already trainee verification हो चुका है, तो वो छात्र जो हैं एग्ज़ाम दे चुके हैं। अब जो 2021 में एडमिशन लिए हैं उनका Trainee verification हो रहा है और जिन छात्रों का Trainee verification होगा सिर्फ उन्हीं का एग्ज़ाम होगा, बाकी छात्रों का एग्ज़ाम नहीं होगा। ये बात आप लोग जो है 100% अपने दिमाग में घुसा लीजिए। और बहुत सारे बच्चे जो हैं जिनका Trainee verification में टीआर नंबर जनरेट नहीं हुआ है किसी कारण से, तो वो छात्र कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कमेंट करेंगे तो एक वीडियो उनके लिए भी लेके आऊँगा, क्योंकि एक जो है ऑर्डर आया है सरकार से, बहुत सारे कारणों से जो है ट्रेनी जो है टीआर नंबर जो है वो जनरेट नहीं होता है, रिजेक्ट हो जाता है। तो ऐसे छात्रों को क्या करना है उसका वीडियो मैं आप लोगों को जल्द ही लेके आऊँगा। उत्तर प्रदेश सरकार का एक ऑर्डर भी आ गया है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा ताकि उन बच्चों की प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो जिनकी अटेंडेंस लगभग 90% है कॉलेज में और उनका किसी कारण से जो है ट्रेनी टीआर नंबर जनरेट नहीं हो रहा है। ऐसे छात्र बहुत परेशान हो रहे हैं। तो इन छात्रों को मैं जो है एक लेटर सरकार का आया हुआ है वो मैं आपको दिखा दूंगा, तो आप लोग उससे जो है वो इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में आप लोगों को समझ में आ गया होगा, केवल और केवल एनसीवीटी 2021 में जिनका एडमिशन हुआ है उन्हीं छात्रों को Trainee verification कराना है, बाकी किसी भी छात्र को Trainee verification नहीं कराना है। आशा करते हैं Trainee verification किसे कराना है उसके बारे में आप लोग जो है संपूर्ण तरीके से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अभी भी कोई कन्फ्यूजन रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको फिर से समझाने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक सभी छात्रों को धन्यवाद।